साउथ अफ्रीका के दौरे के लिए भारतीय टीम की घोषणा कर दी गई है। साउथ अफ्रीका दौरे पर भारत को तीन टी ट्वेंटी, तीन वनडे और दो टेस्ट मैच खेलने हैं। तीनों ही फॉर्मेट के लिए अलग अलग कप्तान बनाए गए हैं। Suryakumar Yadav T twenty, K L Rahul one day और rohit sharma टेस्ट के कप्तान होंगे। आपको बता दें कि साउथ अफ्रीका दौरे के लिए भारतीय टीम की घोषणा कर दी गई है। बीसीसीआई के मुख्य चयनकर्ता अजीत अगरकर ने गुरुवार यानी कि 30 नवंबर को दिल्ली में तीनों ही प्लेटफॉर्म की सीरीज के लिए टी ट्वेंटी का ऐलान किया। साउथ अफ्रीका दौरे पर भारत को तीन टी ट्वेंटी, तीन वन और दो टेस्ट मैच खेलने हैं। टी ट्वेंटी की कमान सूर्यकुमार यादव को सौंपी गई है। वहीं के एल राहुल वनडे सीरीज के लिए कमान संभालेंगे। टेस्ट टीम की कमान rohit sharma को सौंपी गई है। rohit sharma और virat kohli ने बोर्ड से अनुरोध किया है कि वो साउथ अफ्रीका दौरे पर टी ट्वेंटी और वनडे नहीं खेलेंगे। वहीं मोहम्मद शमी फिलहाल चिकित्सा उपचार से गुजर रहे हैं, उनकी उपलब्धता फिटनेस पर ही निर्भर है। वनडे टीम में संजू सैमसन और युजवेंद्र चहल की वापसी हुई है। रजत पाटीदार, साई सुदर्शन को भी नए चेहरे के रूप में टीम में शामिल किया गया है। युजवेंद्र चहल और संजू सैमसन को ये बड़ा मौका मिला है। वहीं वनडे टीम में शुभमन गिल को मौका नहीं मिला है। वहीं सूर्य को भी वनडे टीम से नदारद किया गया है। इतना ही नहीं, अब टेस्ट टीम में स्पेशलिस्ट विकेटकीपर के तौर पर के एल राहुल और ईशान किशन हैं। टेस्ट टीम के उपकप्तान अब जसप्रीत बुमराह होंगे। टी ट्वेंटी की कप्तानी में एक बार फिर से सूर्यकुमार यादव पर विश्वास जताया गया है। वहीं उपकप्तान रविंद्र जडेजा होंगे, यानी कि रविंद्र जडेजा को पहली बार एक बड़ी जिम्मेदारी सौंपी गई है। खास बात यह है कि ऋतुराज गायकवाड़ तीनों प्लेटफॉर्म में शामिल किए गए हैं। चलिए अब आपको दूसरे टेस्ट के लिए भारत की टीम के बारे में बता देते हैं। इसमें rohit sharma, शुभमन गिल, यशस्वी जायसवाल, virat kohli, श्रेयस अय्यर, ऋतुराज गायकवाड़, ईशान किशन, के एल राहुल, रविचंद्रन अश्विन, रविंद्र जडेजा, शार्दुल ठाकुर, मोहम्मद सिराज, मुकेश कुमार, मोहम्मद शमी, जसप्रीत बुमराह और प्रसिद्ध कृष्णा शामिल होंगे। अगर बात करें तीसरे वनडे के लिए भारत टीम की, तो इसमें ऋतुराज गायकवाड़, साई सुदर्शन, तिलक वर्मा, रजत पाटीदार, रिंकू सिंह, श्रेयस अय्यर, के एल राहुल जो कि विकेटकीपर और कप्तान होंगे, संजू सैमसन विकेटकीपर के रूप में सामने आएंगे, अक्षर पटेल, वॉशिंगटन सुंदर, कुलदीप यादव, युजवेंद्र चहल, मुकेश कुमार, अवेश खान, अर्शदीप सिंह, दीपक चहर शामिल होंगे। लेकिन खास बात ये रही कि साउथ अफ्रीका दौरे के लिए टीम इंडिया का बड़ा ऐलान सामने आया, जहां rohit sharma को टेस्ट की कमान, सूर्य और राहुल को भी बड़ी जिम्मेदारियां सौंपी गई।